नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तो आज हम बात करेंगे सीटेट 2019-2020 कि दोस्तो आज टूड़े ब्रेकिंग नूज हम देखने वाले और सबसे पहले दोस्तो बात करेंगा आज आपकी एक तारीक हो चुकी है एक जन्वरी 2020 त दोस्तो आज की बड़ी अप्डेट सब सुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तो के आवएदन को लेकर एक बड़ी खबर आ रही आई उसको देखते हैं फिर उसके बाद दोस्तो बात करेंगे आपके सीटेट 2019 रिवाइश रिजल्ट के बारे में और दोस्तो कितने नमर आपके बड़ें क्या दोस्तो ये बच्चों के साथ मजाक हुआ कि क्या हुआ दोस्तो क्या फेल चातर आपके पास हुए या नहीं तो दोस्तो इस वीडियो में सब कुछ हम डिसकत करेंगे सबसे पहले आपको बता देगी जो केवेश की नौकरी आने वाली उसको लेकर क्या पीजेटी टीचर चौप 2020 तो केंदरी विद्याले संगठन ठीक दोस्तो जल्द ही केंवेश टीजेटी पीजेटी सिच्चक बरती 2020 के लिए नोटिफिकेशन जारी करने वाला है भरती में सामिल होने वाले उमीदवार तो ये आपकी ओफिशल वेबसाइट दे रखा है पर जल्द जारी करेगा नोटिफिकेशन जारी होने के बाद इच्चुख और योग अबयरती TGT और PGT पोस्ट के लिए आवेधन कर सकते हैं अभी कोई ओफिशल नोटिफिकेशन केंदरी विद्याले संगठन की ओर से जारी नहीं हुआ है इसलिए उमीदवार आफिशल आवेधन कर सकते हैं तो दोस्तो अब हम बात करेंगे आपके CT8 की final answer की जारी हो चुकी है जी हां तो कल आपकी 31 December को आपकी final answer की को जारी किया गया जो कि दोस्तो इसमें mention हुआ हुआ 27 12 2000 19 की दोस्तो date mention थी आपकी answer keeper और उससे पहले दोस्तो जो answer की आई थी वह पहले आई थ जी हां दोस्तो language 1 और language 2 में अगर आपने different subject ले रखें तो ही दोस्तो आपको उसका फायदा मिला होगा नेकि दोस्तो बाकी subjects में कोई आपको फायदा देखने को नहीं मिला तो दोस्तो seated 2020 की तैयारिया सुरू हो चुकी है अगर देखिए अभी तक आपका seated 2019 में आप पास न नहीं हुआ है होने के लिए दोस्तो हो सकता है कि जब आप हमारी वीडियो को देख नो हो सकता है तब तक भी इसमें आवेदन सुरू होगा लेकिन दोस्तो ना होने के समय भी लग सकता है तो आप लोग अपनी महिनत करते रहें क्योंकि अगला seated का paper seated जुलाई 2020 में होने वा बढ़ सकते हैं तो दोस्ति इसके लिए लिंक आपको कमेंट वॉक्स में दे देते उस लिंके माधियम से आप अपना एक बार रिजल्ट सेक करते रहें जैसे दोस्तों आपका वाइस डिजट आता है तो हो सकता है कि आपकी किसमर्च चंद कर आप एक दो नमर बढ़ सकते हैं आपके देखें होगा क्या ना जो बचे लेंगवज वन और लेंगवज टू अलग अलग ले रखें दोस्तों नहीं को फायदा हो सकता है जैसे किसी बचे ने हिंदी इंग्लिस ले रखा किसी बचे ने हिंदी संस्कृत ले रखा किसी ने इंग्लिस और संस्कृत ले रखा है तो अलग अलग सब्जेट्स हैं तो दोस्तों वहाँ पर आपको अलग अलग चीजे देखने को मिल सकती हैं तो उससे दोस्तों आपको फ या 80 नमर बनने तो दोस्तो तो वह बच्चे 80 और 81 ते 82 तक पहुँच सकते हैं ठीक है न और जिन बच्चों के नमर 285 बनने तो 285, 89 तक तो वह बच्चे 90 तक करीब पहुच सकते हैं एक बार आप लुग चेक करते रहेगा और दोस्तो उन बच्चों को थोड़ा नुकसान भ पलट भी सकती है दोस्तो जी या दोस्तो अगर किसी में आपका एक भी नमर कम होता तो 82 से आप 80 से पर आजाएंगे 90 से आप 89 पर आ सकते हैं तो इस बात को भी आपको थोड़ा देखना होगा तो आप एक बार जब रिवाइस्ट रिजल्ट जारी हो तो उसको जरूर देख जिंद्री विद्यालयों में कुल 6000 पदों पर सिच्च भरतियों की नियूकतिया की जाएंगी जिया दोस्तो इसनी जगह आपकी नियूकतिया हो सकती है तो दोस्तो के वी एस टीजीटी पीजीटी टीचर्स जो आप 2020 के लिए ऐसे करें अपलाई कैसे आप अपलाई कर यहां होमपेज पर दोस्तो के वी एस टीजीटी पीजीटी भरती लिंक पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको क्या करना है यहां के वी एस टीजीटी पीजीटी सिच्च भरती नोटिफिकेशन को पहले आपको ध्यान दे पढ़ना होगा जब आप नोटिफिकेशन को आपको करने के बाद आपको समिट बटन पर किलिक करना पड़ेगा तो दोस्तो इस तरीके साफ आपके जोप्स आएंगी उसके लिए दोस्ता अप अपलाई कर पाएंगे देखिए बहुत ही ज़रूरी चीजे इस वीडियो को आदेख सेधीक अपने दोस्तों को सियर करके बत दोस्तों आप शुरू कर दियोंगे जो बच्चे सीटेट पास हो चुके होंगे तो वो अब आगे के तयारियों में लग गया होंगे मतलब KVS के लिए और जो बच्चे अभी दोस्तों सीटेट को पास नहीं कर पायोंगे तो अभी उनको सीटेट 2020 देखना पड़ेगा तो अ साल दोस्तों आपके लिए हो सकता है कि अच्छा ही रहेगा देखिए में एक बात कर आपको हमेसा ध्यान रखना है कि दोस्तों लड़ने वाले ही जीतेते हैं दोस्तों जो बच्चे मेहनत करते हैं आज दुकल उन्हें सक्सेस जरूर मिलती है और देखिए अगर आपके कर रहे हो ठीक है न तो दोस्तों आपको एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस बार आपने गलती कहां पर रखी है आपको आपका रिजल्ट देखने पर दोस्तों आपको हर एक सब्जेट्स का नमर आपको सो और आउगा कि तीसमें से किसी में आपने 25 नमर पायांगे तो उसको आपको खाड़ी रिवाइस करते रहना है जैसे आपने किसी में 25 नमर पाया तो उसको हमेशा रिवीजन करते रहे हैं क्योंकि अगली बार पेपर होगा तो 200 स्लेबस तो ही रहने वाला है बता दे जो बचे केवगेस की तैयारी मिलागे तो वो बच्चे डरे ना देखिए हर बाद जो सीटेट का रिजल्ट अभी आपने दबर देखा कैसा आया आपको पता ही होगा लगबख 24 लाग बच्चों ने पेपर दिया था जी यहां दोसरा लगबख 24 लाग बच्चों फिल किया था उससे अधिक बच्चों ने लेकिन पेपर आपको 24 लाग बच्चों ने दे दिया था रिजल्ट में दोस्तों लगबख 5 लाग 42,000 संसिंग बच्चे पास होते हैं यह आपने देखा ना मतलब इतने बच्चे पास क्यों नहीं हो पाते देखिए आधितर बच् लैंगोँज 2 में अगर आपने इंग्लिस में रखा हैं तो दोस्तों उसको आपको नınız करते हैं कि बच्चों कैसे फेपर खराब होता हैं कुछ को थोड़ा वो ताइडिया लगता लेकिन ये दोस्तों कोई जरूरत नहीं है आप जो देखते हूं कि यार किसी 22-25% बच्चे पास हुए है क्या किसी बच्चों को कुछ आता नहीं था कि पेपर इतना ज्यादा कटिंदा ऐसा नहीं था अगर दोस्तों मालेते हैं अगर आप इनग्मजवन में अगर हिंदी ले रखा तो दोस्तों जब उसको बुकलेट मिले तो वहां सिर्फ लैक्मजवन पे हिंदी दिखें इंगलीज ना दिखें कोई जरूरत नहीं है जब आगर दोस्तों आपका ओनलाइन पेपर हो ता कि आपको फायदा मिलता है यही सब दोस् अम付भब आपको लिंक देढ़ेंगे उस लिंक के मादरों से आपको स्य वाली बातों के अंपडेट garant आपको करते रहेंगे कब से आपका topic प्राविदन सुरू होंगे चैनल पन्या तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे और ठीक है तो फिलाल दोसाद नीवर है तो आज इसको आप से लिप्रेट करिए आज की दिन परिशान मत हुएगा फिर मिलते जेगिकेशना।